बैकअप, पुनर्स्थापित, अपग्रेड या डाउनग्रेड करने के लिए गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म पर स्नैपशॉट का उपयोग कैसे करें? एक स्नैपशॉट आपको अनुमति देता है। एक, अपनी वेबसाइट का बैकअप लें। दो, एसएसएल और रीडायरेक्ट के साथ अपनी वेबसाइट को पूरी तरह से बहाल करें। तीन, एक अधिक शक्तिशाली मशीन में अपग्रेड करें या मुफ्त योजना में डाउनग्रेड करें। गूगल का फ्री प्लान आपको पाँच gigabyte free snapshot storage space देता है, जो ज़्यादातर छोटे से लेकर मीडियम साइज की वेबसाइट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा है। दोष यह है कि डीएनएस रिकॉर्ड की तरह आप केवल उस परियोजना में स्नैपशॉट का उपयोग कर सकते हैं जिसमें इसे बनाया गया था। आप किसी अन्य प्रोजेक्ट में स्नैपशॉट को स्थानांतरित या उपयोग नहीं कर सकते हैं। मारा। एक टिप्पणी छोड़ दें या सदस्यता लें। धन्यवाद। एक स्नैपशॉट बनाएं। सुनिश्चित करें कि आप उस परियोजना में हैं जिसे आप एक प्रति बनाना चाहते हैं। स्नैपशॉट बनाने के लिए इंजन की गणना करने के लिए जाएं, फिर स्नैपशॉट पर क्लिक करें। शीर्ष पर जाएं और स्नैपशॉट बनाने पर क्लिक करें। अपने स्नैपशॉट को आप किसी भी नाम से दें। स्रोत डिस्क के लिए उस उदाहरण या वेबसाइट पर क्लिक करें जिसकी आप एक प्रति बनाना चाहते हैं। स्थान के लिए या तो बहुक्षेत्रीय या क्षेत्रीय उठाओ। फ्री प्लान रीजन के तहत है। चुनिंदा स्थान के लिए अमेरिका पश्चिम, यूएस सेंट्रल, अमेरिका पूर्व मुफ्त योजना का हिस्सा है। यदि आप कुछ और चुनते हैं तो आपको भुगतान करना होगा। बनाने पर क्लिक करें और स्नैपशॉट बनाने के लिए गूगल के लिए कुछ मिनट इंतजार करें। स्नैपशॉट का आकार आपको आपके स्नैपशॉट का आकार बताएगा। जब तक आप कुल पाँच गीगाबाइट के तहत हैं, तब तक आप जितने चाहें उतने स्नैपशॉट बना सकते हैं। स्नैपशॉट को हटाने के लिए जिस स्नैपडील को आप डिलीट करना चाहते हैं, उस पर क्लिक करें। ऊपर जाकर डिलीट पर क्लिक करें।
बहाल, अपग्रेड या डाउनग्रेड। निम्नलिखित आपको अनुमति देगा। एक, अपनी वेबसाइट को पूरी तरह से बहाल करें एसएसएल के साथ और सभी रीडायरेक्ट करते हैं। दो, एक अधिक शक्तिशाली मशीन में अपग्रेड करें या मुफ्त योजना के लिए डाउनग्रेड। अपनी वेबसाइट को बहाल करने, अपग्रेड करने या डाउनग्रेड करने के लिए इंजन की गणना करें, फिर स्नैपशॉट पर क्लिक करें। जिस स्नैपडील के साथ आप काम करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें।
Clique no instantâneo com o qual deseja trabalhar.
शीर्ष पर क्लिक उदाहरण बनाएं। यह पृष्ठ आपको स्नैपशॉट से एक नई वीएम या वर्चुअल मशीन बनाने की अनुमति देता है। अपनी नई वर्चुअल मशीन को आप जो भी नाम चाहते हैं दें। क्षेत्र के लिए याद रखें, मुफ्त योजना क्षेत्र अमेरिका पश्चिम के तहत है, यूएस सेंट्रल या अमेरिका पूर्व जोन के लिए। याद रखें, मुफ्त योजना क्षेत्र अमेरिका पश्चिम के तहत है, यूएस सेंट्रल या अमेरिका पूर्व। श्रृंखला के लिए मुफ्त योजना इन वन के तहत है। पहली पीढ़ी। अन्य सभी श्रृंखला आप पैसे खर्च होंगे। मशीन प्रकार के लिए एफ एक माइक्रो फ्री प्लान का हिस्सा है। यदि आप एक अधिक शक्तिशाली मशीन में अपग्रेड करना चाहते हैं तो यह वह जगह है जहां आप इसे करते हैं। यदि आप मुफ्त योजना को डाउनग्रेड करना चाहते हैं तो यह वह जगह है जहां आप इसे करते हैं। बूट डिस्क के लिए यदि आप हार्ड ड्राइव के बारे में कुछ भी नहीं बदलना चाहते हैं तो बस सब कुछ छोड़ दें और अगले चरण में जाएं। यदि आप अपनी हार्ड ड्राइव को अपग्रेड या डाउनग्रेड करना चाहते हैं तो परिवर्तन पर क्लिक करें। जिस स्नैपडील की कॉपी बनाना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। बूट डिस्क प्रकार वह जगह है जहां आप हार्ड ड्राइव को अपग्रेड या डाउनग्रेड करते हैं।
याद रखें, मानक लगातार डिस्क मुफ्त योजना का हिस्सा है। नई हार्ड ड्राइव का आकार स्नैपशॉट की हार्ड ड्राइव के बराबर या उससे अधिक होना चाहिए। अब चुनिंदा पर क्लिक करें। पहुंच गुंजाइश के लिए सुनिश्चित करें। डिफ़ॉल्ट पहुंच की अनुमति दें। चयनित है। क्लिक करें एचटीटीपी और एचटीटीपीएस की अनुमति देते हैं। बनाने पर क्लिक करें। नया उदाहरण, मुझे पैसे बचाने में मदद करने के लिए एक कंप्यूटर जनित सिफारिश बनाने के लिए गूगल ट्रिगर। प्रदान की गई सिफारिश लागू नहीं हो सकती है। आपको सिफारिश का उपयोग करने की नहीं है। अब नए बाहरी आईपी पते को कॉपी करें जो सिर्फ स्नैपशॉट के साथ बनाया गया था। अब वीपीसी नेटवर्क पर जाएं और बाहरी आईपी पतों पर क्लिक करें। अब आईपी को एक स्थिर आईपी बनाएं। अब नेटवर्क सेवाओं पर जाएं और क्लाउड डीएनएस पर क्लिक करें। आपके साथ काम करना चाहते डीएनएस जोन खोलें। अब आपको ए रिकॉर्ड को संपादित करना होगा। ए रिकॉर्ड को संपादित करने के अधिकार के लिए आइकन पर क्लिक करें। अब बस नए बाहरी आईपी पते में पेस्ट करें। सेव पर क्लिक करें। अब पाँच मिनट इंतजार करें। फिर नए आईपी एड्रेस को सबसे ऊपर एड्रेस बार में चिपका दें। आप देख सकते हैं कि आपकी वेबसाइट अब नए आईपी पते से जुड़ी हुई है। पुरानी वेबसाइट को हटाना। यदि आप वेबसाइट और आईपी के लिए बिल प्राप्त नहीं करना चाहते हैं तो आप उपयोग नहीं कर रहे हैं। फिर आपको इसे हटाना होगा। इंजन की गणना करने के लिए जाओ। तो वीएम उदाहरण। अब आपको हटाना चाहते हैं, उदाहरण के दाईं ओर जाओ और डिलीट पर क्लिक करें।
आपको यह देखने के लिए पृष्ठ को ताज़ा करना पड़ सकता है कि यह प्रभावी हो गया। अगर आप पुराने आईपी एड्रेस को डिलीट नहीं करते हैं तो गूगल इसके लिए आपको बिलिंग करता रहेगा। तो वीपीसी नेटवर्क पर जाएं और बाहरी आईपी पतों पर क्लिक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप केवल उस आईपी को हटा सकते हैं जो अब किसी उदाहरण से जुड़ा हुआ नहीं है। यदि आईपी किसी उदाहरण से जुड़ा हुआ है, फिर इसे हटाया नहीं जा सकता है। अब उस आईपी पर क्लिक करें जिसे आप हटाना चाहते हैं और शीर्ष दाईं ओर रिलीज स्टेटिक आईपी पर क्लिक करें। कृपया की तरह मारा एक टिप्पणी छोड़ दें या सदस्यता लें। धन्यवाद।